नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल के साथ। मैं हूं Virendra Singh. तो जी हाँ, टाइटल देख के आप समझ गए होंगे कि क्या बात होने वाली है। तो क्या मैंने कियाUnacademy के बच्चों के साथ धोखा? क्या मैंने उनके करियर के साथ खिलवाड़ किया? क्या मैंने अपने प्रॉमिसेस को नहीं निभाया? या क्या मैंने जो है उन्हें झूठे वादे में फंसाया? तो ना ही मैं पॉलिटिशियन हूँ, ना ही मैं एक्टर हूँ, ना ही मुझे किसी नेता परेता से लेना देना है। तो फिर आखिर ये सवाल बनता क्यों है? तो सवाल ये बनता है कि जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मैं Unacademy छोड़ चुका हूँ, लेकिन कुछ learner's अभी भी उस चीज़ों को लेके शायद उन्हें ऐसा लग रहा है कि मैंने उनके साथ जो है वो नाइंसाफ़ी करी है। तो मैं आपको बता दूं कि मैं, जैसे कई learner's का ये कमेंट है कि आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया, आप जब Unacademy छोड़ के जाने वाले थे तो हम सब्सक्रिप्शन लेते ही नहीं। ठीक है, तो मैं इस मुद्दे पे पहले बात करूंगा और इसके सोल्यूशन के ऊपर भी बात करूंगा कि क्या हो सकता है। तो पहला मुद्दा ये है कि ये एक प्री प्लान डिसीजन नहीं था, जो कि मैं पहले भी बोल चुका हूँ और मैं इसको बहुत पहले से ही हिंट दे चुका था कि ऐसा कुछ होने वाला है, जैसे ही मैंने डिसाइड किया था। उससे पहले जब तक मैं नहीं हिंट दे रहा था तब तक मैंने डिसाइड नहीं किया था, और लगभग ये महीने भर पहले की बात है और मैं महीने डेढ़ महीने से लगभग ये बता चुका हूँ कि ऐसा कुछ होने वाला है, आप लोग देख लीजिएगा। और कुछ learner's तो डायरेक्टली जानते हैं और उन्होंने काफ़ी लोगों को जो है हेल्प भी करा था कि नहीं ठीक है ऐसा होने वाला है भाई देख लेना। तो आप कैसे अनअवेयर थे समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि देखो डिसीजन अनसर्टेन था, डिसीजन हुआ, आपको ऐसा फील करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये डिसीजन पहले ही, क्योंकि हमें ये आज़ादी नहीं होती कि हम जिस दिन सोचे या जिस दिन कुछ करें उसी दिन हम सबको डिस, डिस्ट्रीब्यूट कर दें, सबको बता दें। ठीक है, कुछ नॉर्म्स, कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स, कुछ अपने कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, उसके थ्रू हम ये चीज़ें पब्लिकली नहीं कर सकते थे। लेकिन यस, थोड़ा बहुत जो हम हिंट दे सकते थे वो हमने किया था। और उसके बाद भी मैंने, मैं चाहता तो मैं अपना यूनिट नंबर 13 का जो कोर्स है वो एज इट इज़ छोड़ सकता था। ठीक है, लेकिन स्टिल जितना पॉसिबल हुआ मैंने उस कोर्स को कंप्लीट किया। उसमें कुछ लेक्चर्स थोड़े बहुत इनकम्प्लीट रहे जिसको आप रिकॉर्डिंग से कर सकते हो। और रिकॉर्डिंग की जब बात आती है, यहीं पे मुद्दा जो है क्रिएट होता है। लाइव तो लाइव, वो जो बच्चा रिकॉर्डिंग हमेशा पढ़ता है उसे भी बड़ी प्रॉब्लम हो रही है कि आपने हमें क्यों नहीं बताया। आप जब रिकॉर्डिंग से पढ़ रहे हो मेरे दोस्त, तो जनवरी 2023 से लेके अक्टूबर 2023 तक के जितने कोर्सेज मेरे हैं, अगर वो पढ़ लोगे ना तो उतने में इतना इन्फॉर्मेशन है कि CSIR टॉप करने की कैटेगरी तक भी जा सकते हो। अब उसमें से कितना इन्फॉर्मेशन गेन करते हो ये निर्भर करता है कि क्वालिफाई करोगे कि नहीं करोगे, लेकिन मैंने अपना काम उनमें किया है। I mean to say that recordings are available there. तो जो लोग ऐसा सोच रहे हैं कि मैंने छल किया, तो मैंने अपना जो प्रॉमिस था मैंने वो निभाया, जितना हो सकता था, जितना सुन सकता था वो किया मैंने। आराम से अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को साइड में रख के आपके लिए करते रहे, ठीक है। लेकिन हर किसी की एक सीमा होती है, वो चीज़ें थी। तो मैं एक बार फिर से अभी अपने सारे learner's को बता दूं, जिनको ऐसा फील हो रहा है, जो नहीं फील कर रहे हैं उन्हें कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, लेकिन जिनको ऐसा फील हो रहा है, कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि मेरा कोई ऐसा इंटेंशन कभी नहीं था, ना है। अगर आपने बहुत लंबा सब्सक्रिप्शन ले लिया हो अनइंटेंशनली, या बहुत ज़्यादा इशू आपको हो रहा हो कि अब क्या करें, हमने तो सिर्फ आपकी वजह से ऐसा किया है या ऐसा कुछ हुआ है, तो उसके लिए आप मुझे पर्सनली मेरे मेल आईडी viren dot biotech at the rate Gmail dot com पे जो है मेल कर सकते हैं। अगर आपका सीरियसली कोई कंसर्न है और जो भी पॉसिबल सोल्यूशन होगा मैं वहाँ पे देख सकता हूँ। लेकिन इतना हताश होने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास रिकॉर्डिंग्स जो हैं वो अवेलेबल हैं, आपके पास इंफॉर्मेशंस अवेलेबल है। कम से कम, कम से कम जो है दिसंबर के लिए तो लगभग पूरा है, ठीक है। तो आराम से पढ़िए, हताश मत होइए और एंजॉय करते रहिए। वो ज़रूरी भी है एंजॉय करना, क्योंकि कहते हैं ना कि जो बीत गई सो बीत गई, उस बात को लेकर रोना क्या, जब मानुष जीवन पाया है फिर पाना क्या और खोना क्या। तो जो बीत गई सो बात गई, अब उस बात को लेकर रोना क्या, जब मानुष जीवन पाया है फिर पाना क्या और खोना क्या। तो अब जो है, जो अवेलेबिलिटी है उसको ग्रैब करिए, उसको अच्छे से यूटिलाइज करिए। मैं अपने टेलीग्राम, अपने यूट्यूब चैनल के साथ या अपने प्लेटफॉर्म के साथ आपके साथ हमेशा जुड़ा रहूँगा। तो आप इस चीज़ के लिए वरी करने की ज़रूरत नहीं है कि आपको गाइडेंस कहाँ से मिलेगा, कल को कोई दिक्कत हुई या चीज़ें हुई तो। तो गाइडेंस के लिए मैं हूँ, अभी भी हूँ। याद रहे, रिश्ता वही, सोच नहीं, प्लेटफॉर्म बदला है, इंसान नहीं, ठीक है। तो Virendra Singh जो था वो है, वो रहेगा, चीज़ें चाहे कितनी भी बदल जाए। तो टेंशन मत लीजिए, पढ़ते रहिए। मैं आपके साथ हमेशा रहूँ, हमेशा हूँ, हमेशा रहूँगा और हमेशा था भी। आगे कोई भी दिक्कतें आएंगी मिलके सॉल्व करेंगे और क्रैक करेंगे CSIR को कॉन्फिडेंटली और स्मार्टली, है ना। मिलते हैं, तब तक गुड बाय, जय हिंद।